Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एकदम नए तरीके की नाश्ते की recipe. अगर आप रोज़ रोज़ वही सब्जी रोटी खाकर बोर हो चुके हैं और आप चाहते हैं कि आज कुछ नया बनाया जाए तो आज की recipe सिर्फ आपके लिए है। बहुत ही कम चीज़ों में और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी नाश्ता बनाकर हम तैयार करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सके। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए आज हम इस्तेमाल कर रहे हैं पोहा। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक कप जितना पोहा और आप देख सकते हैं कि हमारा जो पोहा है वो थोड़ी सी मोटी क्वालिटी का है। इसी तरह का पोहा आपको इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले हम एक मिक्सिंग जार ले लेंगे और अपने सारे पोहे को हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। तो फ्रेंड्स, पोहे को हमें अच्छे से पीसना है ताकि इसका एक महीन सा पाउडर तैयार हो जाए। तो चलिए फ्रेंड, इसे पीस लेते हैं। तो देखिए हमारा पोहा पीसकर रेडी हो चुका है और आप देख सकते हैं कि जैसे चावल का आटा होता है सेम उसी तरह से इसका आटा बनके तैयार हो चुका है। तो इसे अब हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो आपको इसी तरह से इस पोहे को पीसना है। पोहा जो होता है वो थोड़ा सा मोटा होता है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा महीन नहीं पिसता है। तो इस तरह से ये थोड़ा सा दरदरा ही रहेगा। तो अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जितनी अजवाइन। अजवाइन को हाथों में इस तरह से क्रश करके डालेंगे, इससे हमारी अजवाइन का जो टेस्ट होगा वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच जितना चिली फ्लेक्स। स्वाद अनुसार हम इसमें डालेंगे नमक और इसके बाद हम डालेंगे एक से दो चम्मच के करीब देसी घी। अगर आप देसी घी नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसकी जगह पर तेल भी डाल सकते हैं। तो अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देसी घी डालने से हमारे नाश्ते का जो टेस्ट होता है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो देखिए हमने इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब इसे हम गूँथना स्टार्ट करेंगे। तो इसे आपको नॉर्मल पानी से नहीं गूँथना है। इसके लिए मैंने थोड़ा सा पानी गर्म करके ऑलरेडी रखा था। तो अब धीरे धीरे करके हम पानी डालेंगे, क्योंकि आज हम इस नाश्ते को बनाने के लिए पोहा इस्तेमाल कर रहे हैं। तो पोहा थोड़ा सा पानी को ज़्यादा ऑब्जॉर्ब करता है, इसलिए हम इसमें धीरे धीरे करके पानी डालेंगे और इसका हम थोड़ा सा सॉफ्ट आटा लगाएंगे। ध्यान रखिएगा आपको इसको बिल्कुल भी टाइट नहीं लगाना है। अगर आपने इसे थोड़ा सा भी टाइट लगा दिया तो हमारा जो आटा होगा वो थोड़ा सा बिखर जाएगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि हमने इसे अच्छे से पानी को पिला दिया है और अब इसे हम अच्छे से गूंदेंगे। एक से दो मिनट के लिए हम इसे अच्छे से गूंद कर स्मूथ कर लेंगे ताकि हमारा जो आटा है वो काफ़ी अच्छे से चिकना हो जाए और जब हम इसे नाश्ता बनाएं तो वो ईज़िली बन जाए। तो देखिए यहाँ पर हमें थोड़ी सी पानी की कमी लग रही थी, इसमें हमने थोड़ा सा पानी और डाला है और इस तरह से आप देख सकते हैं कि हमारा जो आटा है वो कितना ज़्यादा सॉफ्ट हो चुका है। तो अब इसे हम अच्छे से चिकना कर लेंगे और इसे हम दो से तीन मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे। तो फ्रेंड अब इस डो को हम साइड में कर देंगे और अब अपनी फटाफट से स्टफिंग तैयार कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड फटाफट चलते हैं अपनी गैस की तरफ। तो गैस पर हमने एक पैन रखा है, इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच के करीब तेल और जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। इसके साथ हम इसमें डालेंगे दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग डालिएगा। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज को स्किप कर सकते हैं। इसके साथ हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और एक बारीक कटा हुआ टमाटर। तो इन तीनों ही चीज़ों को हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे ताकि हमारी जो सब्जियां हैं वो हल्की सी नरम पड़ जाए।
तो नमक डालने से हमारी जो सब्जियाँ होती हैं वो दो से तीन मिनट में ही गल जाती हैं और आप देख सकते हैं कि हमारा जो टमाटर है वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो अब इस टाइम पर अपनी गैस के फ्लेम को हम थोड़ा सा हाई कर लेंगे और इसे हाई फ्लेम पर अच्छे से भूनेंगे ताकि इसके अंदर जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए। तो देखिए एक से दो मिनट भूनने के बाद हमारी जो सब्जियाँ हैं वो हल्की सी ड्राई हो चुकी हैं। तो अब इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच जितनी काश्मीरी लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच जितना हम इसमें डाल देंगे अमचूर पाउडर और इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पाव भाजी मसाला। तो अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करते हुए हम इसे एक से दो सेकंड के लिए और अच्छे से भूनेंगे ताकि हमारे मसालों से अच्छे से खुशबू आने लगे। और जैसे ही हमारे मसाले अच्छे से भुन जाएंगे हम इसमें डालेंगे तीन मैश किए हुए आलू। तो यहाँ पर मैंने उबले हुए आलू का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो कच्चे आलू को भी पहले डालकर उसे अच्छे से कुक कर सकते हैं। तो आलू को डालकर हम इसे अच्छे से भूनेंगे। एक से दो मिनट जब हम इसे अच्छे से भूनेंगे तो हमारी जो आलू है उसका जो टेक्सचर है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो देखिए हमने आलू को दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से मिक्स करके भून लिया है और हमारी जो स्टफिंग है वो रेडी हो चुकी है। तो अब हम इसमें सबसे लास्ट में डालेंगे थोड़ी सी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया और इसे डालने के बाद हम अपनी गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और यहाँ पर हमारी चटपटी सी स्टफिंग रेडी हो चुकी है। तो इसे अब हम ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तो जब तक हमारी स्टफिंग ठंडी हो रही है तब तक कि अपने हम डो को देख लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, डो हमारा रेडी हो चुका है और आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। तो इसे अब हम एक से दो मिनट के लिए और मसल लेंगे और इसके बाद हम अपने थोड़े से मिक्सचर को हाथ में लेंगे और इसे हम इस तरह से टिक्की का शेप दे देंगे। जिस तरह से हम आलू का पराठा भरते हैं सेम उसी तरह से आपको इसे फ्लैट कर लेना है और उसके बाद थोड़ी सी स्टफिंग को हम इसके अंदर फिल करेंगे। तो स्टफिंग जब आपकी बिल्कुल ठंडी हो जाए तभी आपको इसके अंदर फिल करना है और स्टफिंग को आपको पहले हाथों से इस तरह से फिक्स कर लेना है और इसे आपको चारों तरफ से अच्छे से कवर कर देना है। तो देखिए हमने इसे अच्छे से फोल्ड कर दिया है। तो अब इसे हम हाथों से इस तरह से दबा दबा कर स्टफिंग को अच्छे से सेट कर लेंगे अंदर और अब इसे हम इस तरह से हल्का सा प्रेस करते हुए शेप देंगे। तो इस तरह से मैं इसे रेक्टेंगल शेप में बना रही हूँ, आप चाहे तो इसे कोई भी शेप में बना सकते हैं। तो इसकी शेप को अच्छे से बनाने के लिए हम एक नाइफ़ का इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए इस तरह से हम इसे अच्छे से शेप दे देंगे। तो चारों साइड से हम इसे अच्छे से क्लीन कर लेंगे ताकि हमारा जो नाश्ता है वो देखने में अच्छा लगे। तो देखिए इस तरह से आपको इसे बना लेना है। तो बहुत ही आसान है इस नाश्ते को। अगर आपको ये शेप पसंद नहीं है तो आप कोई भी शेप का इसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा पहला नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। इसी तरह से अपने सारे नाश्ते को बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो फ्रेंड हमने अपने सारे नाश्ते को बनाकर रेडी कर लिया है। तो अब इसे हम स्टीम करने के लिए स्टीमर तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक स्टीमर प्लेट ले लिया है। तो सबसे पहले इसके ऊपर हम थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे ताकि जब हम इस पर नाश्ता रखें तो हमारा जो नाश्ता है वो चिपके नहीं। तो देखिए इस तरह से आपको इसे थोड़ी थोड़ी दूरी पर रखना है ताकि हमारा जो नाश्ता पके तो ये आपस में चिपके नहीं। तो इस तरह से आप इसे थोड़ी थोड़ी दूर पर ही रखिएगा। तो अब इसे हम फटाफट से स्टीम कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अब अपने स्टीमर को हम देख लेते हैं। तो देखिए हमने पानी को बॉईल होने के लिए रख दिया है, लेकिन अभी इसमें थोड़ा सा भी बॉईल नहीं आया है। तो सबसे पहले हम इसे ढक देंगे। तकरीबन पाँच मिनट के लिए हम अपनी गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे ताकि इसके अंदर थोड़ी सी स्टीम आने लगे। और जैसे ही इसके अंदर स्टीम बनने लगेगी हम अपनी तैयार की हुई प्लेट को इसमें रख देंगे।
तो देखिए हमने इसे अच्छे से सेट कर लिया है। तो अब इसे हम गैस की फ्लेम को हाई करके तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से स्टीम करेंगे। बहुत ज़्यादा देर तक आपको इसे स्टीम करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये पोहा है और पोहे हमारे बहुत जल्दी कुक हो जाते हैं। तो फ्रेंड तकरीबन पाँच मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि हमारा जो पोहा है वो काफ़ी अच्छे से कुक हो चुका है और इसका जो साइज़ है तो वो भी थोड़ा सा चेंज हो चुका है। तो जब आपको लगे ये काफ़ी अच्छे से कुक हो गया है तभी आपको अपनी गैस की फ्लेम को बंद कर देना है और इसे आपको ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। तो अब अपने नाश्ते को थोड़ा सा लुक देने के लिए हम एक प्लेट में लेंगे आधा छोटा चम्मच के करीब तेल। तो यहाँ पर आप कोई भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अंदर हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच जितनी काश्मीरी लाल मिर्च और आधा छोटा चम्मच के करीब हम इसमें डालेंगे चाट मसाला पाउडर। इन दोनों ही चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब हम एक नाइफ़ ले लेंगे और अपनी नाइफ़ को इस मसाले से अच्छे से कोट कर लेंगे। इस तरह से आप देख सकते हैं। तो अब इस तरह से मसालों को कोट करने के बाद अब अपने नाश्ते को हम इस तरह से कट लगा देंगे ताकि हमारा जो नाश्ता है वो देखने में अच्छा लगे। तो देखिए हमें इस तरह से इसे कट लगा देना है। कट लगाने से हमारा जो नाश्ता है वो काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी भी होगा। तो चलिए फ्रेंड इसी तरह से अपने सारे नाश्ते को हम बना लेते हैं। फ्रेंड अब अपने नाश्ते को हम फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए हम एक पैन में हल्का सा तेल डालेंगे। तो बहुत ज़्यादा तेल डालने की आपको ज़रूरत नहीं है, बस थोड़े से तेल में हमारा जो नाश्ता है वो फ्राई हो जाता है। तो अब इसे हम एक एक करके तेल में डालेंगे और तेल में डालने के बाद अब इसे हम हाई फ्लेम पर तकरीबन एक से दो मिनट के लिए अच्छे से फ्राई करेंगे। आप चाहे तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन एक से दो मिनट इसे अच्छे से फ्राई करने से हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा क्रिस्प आ जाता है और ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनते क्योंकि हमने इसे बहुत ही अच्छे से कुक किया है तो ये बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाते हैं। तो देखिए इस तरह से हमें इसे अच्छे से फ्राई करना है और जैसे ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर के हो जाएँगे हम इसे तेल से बाहर निकाल लेंगे और इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। तो देखिए हमारा पहला नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। तो इसी तरह से अपने सारे नाश्ते को हम फ्राई कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स बनकर तैयार हो चुका है हमारा ये पोहे का बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और चटपटा नाश्ता। इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और tasty है। अगर आप इसे फ्राई करके नहीं खाना चाहते हैं तो आप इसे हल्का सा तवे पर सेक कर भी खा सकते हैं। दोनों तरीके से ये खाया जा सकता है। तो जो भी तरीका आपको पसंद है आप उस तरीके से इसे बना सकते हैं। और अब मैं आपको इसे तोड़कर भी दिखा देती हूँ कि बाहर से जितना क्रिस्पी है अंदर से उतना ही ज़्यादा सॉफ्ट है और इसकी स्टफिंग बहुत ही ज़्यादा चटपटी और मज़ेदार है। तो ज़रूर से इस तरीके से इस recipe को बनाइएगा और हमें कमेंट में बताइएगा कि आपको हमारी आज की recipe कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में इसे शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care and thank you for watching.